प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं की जनरल इंग्लिश का फोर्थ लेसन पढ़ने जा रहे हैं। इस लेसन का नाम है Children. इस लेसन को लिखा है H.W. Longfellow ने। H.W. इनका शॉर्ट फॉर्म है, इनका पूरा नाम था हेनरी वर्ड्सवर्थ Longfellow. इन्होंने आ, अपनी कविता का टाइटल Children दिया है। इसका मतलब इन्होंने बच्चों के बारे में ये कविता लिखी है। आपके इस लेसन में छह स्टेंजाज हैं, यानी छह पद्यों की कविता है। इनकी जो ओरिजिनल पोएम है Children, उसमें टोटल नाइन स्टेंजाज हैं, नौ पद्य हैं, लेकिन आपके पाठ में छह पद्यों को, छह स्टेंजाज को इंक्लूड किया गया है। तो चलिए इस आ, पाठ के स्टेंजा बाई स्टेंजा मीनिंग्स और अर्थ समझ लेते हैं। Come to me O ye children. पहली लाइन में कवि कहता है कि बच्चों मेरे पास आओ, कम टू मी, मेरे पास आओ। ओ ई Children, ई पुरानी इंग्लिश में कवि या लेखक यूज करते थे, उसका मतलब है ई का यू, वाई ओ यू. तो और ये वाई ओ यू जो है वो सिंगुलर के लिए नहीं बल्कि प्लूरल के लिए यूज होता है, बहुवचन के लिए यूज होता है, क्योंकि चिल्ड्रंस क्या है, बहुवचन है। तो पहली लाइन में H.W. Longfellow साहब कहते हैं बच्चों को संबोधित करते हुए कि हे बच्चों मेरे पास आओ। और ऐसा क्यों कहते हैं? सेकंड लाइन देखिए, for I hear you at your play, क्योंकि I hear you, मैं आपको सुनता हूं, एट your play, जब आप लोग खेलते हो तो खेलते समय जो आप आवाजें निकालते हो चंचलता भरी, उनको मैं सुनता हूं। और जब मैं आपकी आवाजें सुनता हूं, खेलते हुए आपको सुनता हूं, देखता हूं, तो क्या होता है? तीसरी लाइन में बताते हैं एंड द क्वेश्चंस, और वो सारे प्रश्न, क्वेश्चंस मीन्स प्रश्न, the question means special question जिसके बारे में हम जानते हैं या कवि ने हमको बता दिया है या कवि स्वयं जानता है, वहां द का यूज होता है। एंड द क्वेश्चंस that, यहाँ परप्लेक्स्ड लिखा है लेकिन इसका जो उच्चारण है वो परप्लेक्स्ड होता है, perplexed. And the questions that perplexed me, और वो क्वेश्चन जो मुझे परेशान कर रहे हैं। परप्लेक्स्ड मीन्स होता है एनर्जियस, वरीसम, कंफ्यूजिंग, परेशान करने वाले, चिंता में डालने वाले, ऐसे क्वेश्चन जो मुझे चिंतित करते हैं, कंफ्यूज करते हैं, परेशानी में डालते हैं। Have vanished quite away, पूरी तरह से तुरंत ही गायब हो जाते हैं। वैनिश्ड मीन्स होता है डिसअपियर, हिंदी में गायब होना। क्वाइट माने कंप्लीटली, कंप्लीटली माने, अ, पूर्णतया, पूरी तरह से, अवे माने दूर हो जाते हैं। तो कहता है कि यदि आपको मैं सुनता हूँ खेलते हुए तो मेरे वो सारे प्रश्न जो मुझे हमेशा परेशान करते रहते हैं वो अचानक ही पूरी तरह से गायब हो जाते हैं। ये इनके पहले स्टेंजा की मीनिंग्स हैं। चलिए दूसरे स्टेंजा में चलते हैं। तो कहते हैं E open the eastern windows. E मैंने पहले बताया यू है, यू किसके लिए आया है? चिल्ड्रंस के लिए। तो चिल्ड्रन से कहते हैं children open the eastern window, पूरब की तरफ जो खिड़की है उसको खोलो। ए बच्चों, जो पूरब की तरफ खिड़की है, जिसका फेस पूरब की तरफ है, उस खिड़की को आप खोलिए। That looks toward the sun, जिसका फेस सूर्य की तरफ है या जिसका मुख सूर्य की तरफ है, जो सूर्य की तरफ खुलती है, यानी खोलने पर सीधे सनशाइन या सूर्य की रोशनी कवि को प्राप्त होती है। Where thoughts are singing swallow. Swallow एक वर्ड का नाम है, चिड़िया का नाम है, जो पश्चिमी देशों में पाई जाती है। आपके यहाँ गौरैया जैसी ही एक छोटी सी चिड़िया है। Where thoughts are singing swallow, जहां विचारों को कौन गाता है? वो चिड़िया गाती है। जो मेरे ये विचार हैं, जो मेरे दिमाग में ये विचार आ रहे हैं, ये इन विचारों को वो चिड़िया गाती है। And the brooks of morning run, और सुबह रूपी नाला, पानी का एक, अ, छोटी नदी वहाँ बहती है। ब्रूक मीन्स होता है स्मॉल रिवर, एक छोटी नदी। तो कहता है कि कभी, अ, बच्चों, पूरब की तरफ जो खिड़की है उसको खोलो ताकि मुझे सनशाइन, सूर्य का प्रकाश मिल सके। सूर्य का प्रकाश आप जानते हैं तेज का प्रतीक है, ऊष्मा का प्रतीक है, प्रकाश का प्रतीक है। Where thoughts are singing sorrow, जहां विचारों को चिड़िया गाती है, मतलब चिड़िया विभिन्न प्रकार के विचारों को मेरे अंदर लाती है। And the brooks of morning run, और सुबह का जो, अ, झरना है, नदी है, वो उधर बहती हुई दिखाई देती है। ये इस सेकंड, अ, स्टेंजा का मतलब है। थर्ड स्टेंजा में कहते हैं, अ, अब यहाँ कवि अपने हृदय की, अपने दिमाग की तुलना करता है, कंपैरिजन करता है बच्चों से। तो देखिए क्या कहते हैं, इन योर हार्ट्स, are the words and the sunshine. In your hearts are the word and sunshine. कवि कहता है कि बच्चों, आपके हृदय में वर्ड्स हैं और सनशाइन है। अब ऐसा नहीं है कभी, असल में क्या है, कभी जब अपनी भाषा में लिखते हैं तो उसका शाब्दिक अर्थ कुछ अलग होता है और भावार्थ अलग होता है। तो अगर हम शाब्दिक अर्थ की बात करें तो इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों, आपके हृदय में पक्षी हैं, आपके हृदय में सनशाइन है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। किसी बच्चे के अंदर चिड़िया कैसे पनप सकती है, है ना। इसका मतलब यहाँ है in your hearts are the word and sunshine. जिस प्रकार से वर्ड्स जो होती हैं वो चंचल होती हैं, चपल होती हैं, उसी प्रकार की चंचलता आपके हृदय में है। एंड सनशाइन, जिस प्रकार से सूर्य का प्रकाश, सूर्य की चमक, सूर्य की ऊष्मा होती है, उसी प्रकार का निश्चल प्रकाश आपके हृदय में है। मतलब यहाँ कवि सीधे कंपैरिजन करता है, उपमा अलंकार का प्रयोग करता है। इंग्लिश में इसको मेटाफोर बोलते हैं। जब हम किसी, अ, व्यक्ति की, पर्सनल व्यक्ति की किसी अन्य जीव जंतु से तुलना करते हैं तो उसे अंग्रेजी में मेटाफोर कहते हैं। हिंदी में आप लोग उपमा अलंकार पढ़े होंगे। In your hearts are the words and sunshine. कवि कहता है कि प्यारे बच्चों, आपके हृदय में पक्षियों जैसी चपलता चंचलता है और सूर्य जैसी चमक है, सूर्य जैसी ऊष्मा है, सूर्य जैसी गर्मी है। In your thoughts the brooklet flow. आपके विचारों में छोटी नदी बहती है। अब ये भी संभव नहीं है कि बच्चों के दिमाग में नदी बहने लगे, है ना। अगर बच्चों के दिमाग में नदी बहेगी तो इतने सारे बच्चे हैं तो समुद्र बन जाएगा। यहाँ भी ऐसा नहीं है। इसका मतलब ये है, जिस प्रकार से पान नदी में बहने वाला पानी कभी रुकता नहीं है, हमेशा चलायमान होता है, तो वही कहता है कि बच्चों के जो विचार हैं, थॉट्स हैं, विचार हैं, वो भी बहते हुए पानी की तरह चलायमान हैं, चंचल हैं, पल पल बदलते रहते हैं। But in mine, mine means मेरे, लेकिन कवि कहता है कि मेरे हृदय में क्या है, मेरे दिमाग में क्या है। यहाँ देखिए, but in mine is the wind of autumn, लेकिन मेरे मन में पतझड़ की पहली हवा है। मतलब सब सूखा ही सूखा है और सूखे के अलावा वो सब गिर भी रहे हैं। मतलब मेरा जो थॉट्स हैं वो केंद्रित नहीं हो रहे हैं, वो सूख गए हैं। And the first fall of the snow, और उसके ऊपर से भी बर्फ पड़ गई है, पत्थर पड़ गया। And the first fall of the snow, ये दोनों चीजें जो हैं निराशा की प्रतीक हैं, पर जब ऑटम आती है, पतझड़ आती है, तो पेड़ पौधे अपनी रौनक खो देते हैं, चमक खो देते हैं। और जब स्नो फॉलिंग होती है, बर्फबारी बारी होती है, तो जो वेजिटेशन होता है वो पूरा ढक जाता है, पेड़ पौधे बर्फ से ढक जाते हैं। तो वही कहता है कि मेरे मन में पतझड़ जैसी हवा है, मतलब जब चलती है तो उसमें कुछ नया नहीं होता, बल्कि जो है वो सब नीचे चले जाते हैं, गिर जाते हैं, और उनमें भी फर्स्ट फॉल ऑफ स्नो, बर्फ पड़ जाती है, मतलब उसके बावजूद भी उन विचारों में कोई नवीनता नहीं आती है। आटम समर और विंटर के बीच का समय होता है, इसको आटम कहते हैं। और स्नो जानते हैं आप, बर्फबारी जो होती है ठंडी में उसे कहते हैं। चलिए अगले स्टेंजा में चलते हैं। कहते हैं come to me O ye children, बच्चों मेरे पास आओ। वही पहली लाइन में जैसा था, come to me O ye children and whisper in my ear. Whisper means होता है आप फुसफुसा कर बात करना, टू स्पीक वेरी क्वाइटली, बहुत धीमी आवाज में बात करना जिससे आपके बिल्कुल पास खड़ा व्यक्ति ही सुन पाए, बाकी दूसरे ना सुन पाए। तो कहते हैं कवि, come to me O ye children and whisper in my ear, बच्चों मेरे पास आओ और मेरे कान में बुदबुदाओ, फुसफुसाओ। क्या बताओ? What the birds and the sun winds are singing, बच्चों मेरे पास आके बताओ कि ये जो पक्षी हैं, ये जो हवा है, ये क्या गा रहे हैं, इन ये क्या कहना चाह रहे हैं। कवि यहाँ तुलना करता है, पहले ही आपको बता दिया है कि वर्ड्स जो है, वर्ड्स चंचल होती है, चपल होती है, विचार उसके अस्थिर होते हैं। इसी प्रकार विंड्स भी हमेशा बहती रहती है। तो कहता है कवि कि आप बताइए कि इन पक्षियों और इन हवाओं के द्वारा क्या कहा जा रहा है। In your sunny atmosphere, sunny मतलब बढ़िया धूप है, प्रकाश है, एटमॉस्फेयर मीन्स वातावरण, आपके सुंदर प्रकाशमान वातावरण में ये जो पक्षी चहचहा रहे हैं, ये जो मध्यम हवा चल रही है, ये क्या गा रहे हैं, आओ और मेरे कान में बताओ। मेरे कान में इसलिए बताओ क्योंकि मैं सुनना चाहता हूँ कि ये क्या कह रहे हैं। अगले में चलें, for what are all our contrivings. Contrivings means होता है क्लेवर प्लान, चतुर योजनाएं। For what are all our contrivings, हमारी उन चतुर योजनाओं का क्या मतलब।
For what are all our contrivings, यदि हम अपनी तमाम चतुर योजनाओं के बारे में बात करें, and the wisdom of our books, और किताबों में जो विजडम है, जो बुद्धि बुद्धि है, उसकी बात करें, अगर उनकी तुलना अगर करें किससे, when compared with your caresses, यदि हम आपके केयर्सेस से उनकी तुलना करें, केयर्सेस का मतलब होता है जेंटल टच, हल्का सा स्पर्श या चुंबन भी होता है, जिसको आप लोग किस कह सकते हैं, किस कहते हैं। तो कहते हैं कि हमारी सारी की सारी चतुर चालाक योजनाएं और इन किताबों में भरी हुई पूरी बुद्धि की अगर तुलना आपके स्पर्शों से की जाए, आपके चुंबनों से की जाए, and the gladness of your look, और आपके लुक्स से, आपके फेस से, आपके चेहरे की ग्लैडनेस माने प्रसन्नता से की जाए, तो वो निश्चित रूप से कम पड़ेंगी। मतलब आपके केयर्सेस, आपके स्पर्श, आपके चुंबन और आपके चेहरे की खूबसूरती, आपके चेहरे की प्रसन्नता हमारी तमाम चतुर योजनाओं, हमारे इस तमाम किताबी ज्ञानों से ऊपर है, बढ़कर है। आगे कहते हैं, Ye are better than all the ballads. बच्चों, ई मीन्स तुम, बच्चों यू आर बेटर, आप ज्यादा अच्छे हैं। बेटर देन ये कंपैरेटिव डिग्री है, गुड, बेटर, बेस्ट। आप साथ में इन सब चीज़ों को भी पढ़ते जाइए। टेक्स्ट पढ़ने का केवल ये मतलब नहीं होता है कि हम उसकी केवल लाइन बाई लाइन मीनिंग समझ लें, उसका मतलब होता है कि उसमें जो भी चीज़ें आई हैं उन सब के साथ साथ हम बाकी चीज़ें भी सीखते जाएं, चाहे वो ग्रामर हो, चाहे वो वोकैबुलरी हो या अदर भी कोई चीज़ें। Ye are better than all the ballads. बच्चों आप लोग ज़्यादा बेहतर हैं, आप लोग ज़्यादा अच्छे हैं, किससे? ऑल द बैलेड्स। अब बैलेड्स क्या होता है? बैलेड्स का मतलब होता है एक ऐसा गाना, एक ऐसा सॉन्ग जिसमें कोई कहानी होती है, जिसको गाते समय ऐसा लगता है कि हाँ इसके बाद ये हुआ है, इसके बाद ये हुआ है। जैसे आपने हिंदी में वो पढ़ा होगा, आ, सिंहासन हिल उठे राजवंशों के, राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी। जब ये चलता है, ये गाते हैं तो लगता है कि हाँ ये हुआ है, अब इसके बाद फिर ये हुआ है। इसी प्रकार रामचरितमानस है, मतलब कोई ना कोई इवेंट होती है कहानी के रूप में, उसको हम बैलेड्स कहते हैं। तो कहता है कि जितने भी गाई जाने वाली कहानियां हैं, ऐसी कहानियां जिनको हम गा के सुनाते हैं, आप लोग उनसे भी बेहतर हैं। मतलब चाहे हम उन कहानियों को सुने और चाहे आपको सुन रहे हैं, तो आप निश्चित रूप से बेटर हैं, अच्छे हैं। That ever were sung or said, ये बैलेड्स के लिए कहता है कि ऐसे बैलेड्स जो अभी तक गाए गए हैं या बोले गए हैं। संग, सिंग का पास्ट फॉर्म है और सेड से का पास्ट फॉर्म है। तो कहता है कि ऐसे बैलेड्स जो अभी तक गाए गए हैं या कहे गए हैं, उन सब से आप लोग बेहतर हैं। For ye are living poems, ऐसा क्यों कहते हैं? फॉर जहां भी होता है कविताओं में उसका मतलब होता है because, क्योंकि, क्योंकि यू आर लिविंग पोएम, आप लोग तो जीती जागती कविता हैं, आप तो साक्षात कविता हैं। And all the rest are dead, और बाकी, रेस्ट मीन्स होता है बाकी जो भी बचा, आर डेड, डेड मीन्स मृत प्राय है, नश्वर है, नष्ट होने वाला है। मतलब आप लोग एक सजीव कविताएं हैं, इनको गाने की आवश्यकता नहीं है, और बाकी सारी चीजें सजीव कवि ने नहीं कहा है, उनको सब निर्जीव कहा है। इस प्रकार से ये पोएम समाप्त होती है। धन्यवाद। इसके आंसर, क्वेश्चन और आंसर मैं अगले वीडियो में शेयर करूंगा। ओके।